तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका Sharma coaching classes में। एक इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ भी एक सेल्फी स्टिक से, कि अभी अभी चीन में एक नया वायरस मिला है, hantavirus. अभी hantavirus क्या है इसके बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगा आप लोगों को। पहले तो coronavirus के बारे में मैं बता दूं कि coronavirus के कारण पूरे स्टेट को लॉकडाउन किया जा रहा है। लॉकडाउन करने का पावर सिर्फ स्टेट के पास ही होता है, वो अपने हिसाब से पूरे ज़िले को लॉकडाउन कर सकता है, स्टेट को लॉकडाउन कर सकता है, ताकि हमारी वो सुरक्षा कर सके। तो बिल्कुल उसका सहयोग कीजिए। और ये वायरस भारत में भी फैल रहा है coronavirus, पर उतने केसेस तो नहीं हुए अभी, पर केस बढ़ते जा रहे हैं, तो आप लोग उस पर बिल्कुल सहयोग कीजिए। सेकंड बात यह है कि हंटा नाम का एक नया वायरस आ गया, वो भी चीन से आया है, और चीन से आने के बाद एक व्यक्ति की मौत भी हो गई है। तो चीन में नहीं पता क्या क्या करते रहते हैं कि वायरस को फैला देते हैं। अब अब ये हमको जानना है कि ये hantavirus होता क्या है। तो जो वैज्ञानिकों का कहना है कि hantavirus coronavirus से ज़्यादा खतरनाक नहीं है, पहली बात तो ये है। सेकंड बात ये है कि ये हवा में नहीं फैलता, जैसे coronavirus फैलता है ना हवा में तीसरे स्टेज में, ये नहीं फैलता। तीसरी बात ये है कि hantavirus इंसान से इंसान में नहीं फैलता, ये चूहों और गिलहरियों के संपर्क में आने से ही फैलेगा। तो ये सबसे बड़ी बात यह है कि जो चीन से वायरस निकल के आ रहे हैं, पूरी जो पूरे विश्व में फैलते हैं, जो बहुत तकलीफ देते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि coronavirus का सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करना मतलब coronavirus में जो हो रहे मतलब सुरक्षा, मतलब आपको बताया गया है गवर्नमेंट द्वारा, उसको फॉलो कीजिए। और hantavirus भी एक नाम का वायरस निकल गया जो चूहों से हो रहा है, चूहों से, गिलहरियों से, है ना। सेकंड बात यह है कि ये क्या इफेक्ट करेगा। जैसे coronavirus में जो सिम्टम्स होते हैं वो छींक के होते हैं, बुखार होता है, खांसी होते हैं, वो सिम्टम्स होते हैं, जिससे हम अपना कोरोना टेस्ट कराते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव चेक करते हैं। वैसे हंटा hantavirus में सेम इसी प्रकार के सिम्टम्स आ रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि coronavirus में मतलब ये coronavirus से कम खतरनाक है, पर ये भी एक प्रकार का वायरस है। इसमें चीन में एक व्यक्ति की मौत हो चुकी है। इसमें भी आपके किडनी, आपके लंग्स, जो भी इंटरनल पार्ट में इफेक्ट तो करेगा वो, ठीक है, फेफड़ों को, सबको, किसी न किसी को, मतलब देखो भाई वायरस है, अंदर शरीर में फैल जाएगा। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि एक और वायरस निकल गया है चीन से, hantavirus करके, पर अच्छी बात यह है कि ये coronavirus से ज़्यादा खतरनाक नहीं है। दूसरी बात यह है कि coronavirus में आप बिल्कुल पुलिस का सहयोग करें, नियम से चले, नियम ना तोड़े। और ये वायरस अभी तो नया नया आया है, एक व्यक्ति की चीन में मौत भी हो गई है, पर ये अभी फैला नहीं है और coronavirus फैला हुआ है, तो उसमें जो प्रिकॉशन है वो लेते रहिए ताकि आप में अब कोई वायरस प्रवेश ना कर सके, ठीक है। hantavirus चीन में आ चुका है, coronavirus भी चीन में आया था, चीन से ही वायरस निकल रहे हैं जो पूरे विश्व में फैल रहे हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट होगा कि अपने आप को बचाइए, ऑटोमेटिक बाकी लोग बच जाएंगे, ठीक है।
तो धन्यवाद, thank you. और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए कि एक और वायरस के प्रकोप में है पूरा विश्व, hantavirus. और ये कहाँ से आ रहा है? चीन से आ रहा है। चीन मोबाइल वोबाइल तो भेज भी रहा था, आजकल वायरस भी भेजना चालू कर दिया है। तो ध्यान रखना, be safe, be okay, thank you.